Hello Friends, Aaj hum baat karenge आखिर कैसे हमारा immune system काम करता है और bimaariyon से हमें बचा कर रखता है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Immune system दो तरह के होते हैं, इनेट और एडॉप्टिव। Innate immune system जन्म से ही हमारे साथ होता है। इसका पहला काम ये होता है कि ये पैथोजेंस को शरीर के अंदर जाने नहीं देता। पैथोजेंस होते हैं virus, बैक्टीरिया, किसी भी तरह से हमें नुकसान पहुंचाने वाली चीज़ें। पैथोजेंस को बाहर रखने का काम हमारी स्किन, नाक में मौजूद म्यूकस और आँख में मौजूद लिक्विड करते हैं। अब अगर पैथोजन अंदर चले जाएं तो अलग-अलग तरह के सेल्स अलग-अलग तरह से काम करते हैं। मास्ट सेल किसी पैथोजन को देखते ही एक केमिकल रिलीज करता है जिसे हिस्टामिन कहते हैं। इसके रिलीज होते ही इन्फेक्टेड एरिया में सूजन आ जाती है। फैगोसाइट पूरे शरीर में घूमते रहते हैं। फैगोसाइट मेनली तीन टाइप के होते हैं, न्यूट्रोफिल, मैक्रोफेजेस और डेंड्राइटिक सेल। न्यूट्रोफिल्स पैथोजन को खा लेते हैं जिससे वो मर जाए, लेकिन साथ ही साथ न्यूट्रोफिल भी मर जाते हैं। न्यूट्रोफिल के मरने से ही पस बनता है। मैक्रोफेजेस भी न्यूट्रोफिल की तरह पैथोजन को मारने के लिए खा लेते हैं, लेकिन मैक्रोफेज लगभग 90 से 100 पैथोजन को मारने के बाद मरता है। मैक्रोफेज कैंसर सेल को खत्म करने का काम भी करते हैं। डेंड्राइटिक सेल पैथोजन को नहीं मारते हैं, ये पैथोजन के द्वारा छोड़े गए एंटीजेंस को कलेक्ट करते हैं और टी सेल को देते हैं। एंटीजन पैथोजन के द्वारा छोड़े गए केमिकल या पार्टिकल्स होते हैं। अब यहाँ से शुरू होता है एडॉप्टिव immune system, जो शरीर में आए पैथोजन के अनुसार उसे मारने की प्लानिंग करता है। टी सेल्स को जब से एंटीजन मिलता है तो वो उन पैथोजन को ख़त्म करना शुरू करते हैं। टी सेल के भी दो टाइप होते हैं, हेल्पर टी सेल और cytotoxic T cell. Cytotoxic T cell pathogen को मारता है, वहीं हेल्पर टी सेल, जैसा कि इसका नाम है, ये साइटोटॉक्सिक टी सेल की हेल्प करता है। हेल्पर टी सेल दो तरह के होते हैं, इफेक्टर टी सेल और memory T cell. Effector T cell antigens को कलेक्ट करता है, मेमोरी टी सेल्स एंटीजन का रिकॉर्ड तैयार करते हैं जिससे कि फिर से वही पैथोजन अटैक करता है तो उससे बचा जा सके। बी सेल्स ये भी टी सेल्स की तरह ही होते हैं। बी सेल एंटीबॉडी रिलीज करता है, ये एंटीबॉडी जाकर एंटीजन से लॉक हो जाते हैं। यह एंटीबॉडी टैग का काम करते हैं। मैक्रोफेजेस इन टैग किए गए इन्फेक्टेड सेल्स को खाने लगते हैं। बी सेल में भी मेमोरी बी सेल होते हैं जो कि रिकॉर्ड तैयार करती है। टी सेल तब काम करना शुरू करते हैं जब इन्फेक्शन फैल चुका होता है, वहीं बी सेल्स इन्फेक्शन शुरू होते ही काम करना शुरू कर देते हैं। Immune system एक बहुत ही बड़ा टॉपिक है। ये इतना बड़ा टॉपिक है कि इसकी पढ़ाई के लिए स्पेशलाइज्ड स्ट्रीम है जिसे immunology कहते हैं। मैंने इतने बड़े टॉपिक को इस छोटे से video में कवर करने की कोशिश की है। उम्मीद है ये video आपको पसंद आया होगा। Thank You.